दोस्तों, आपको तो याद ही होगा, आज से कुछ साल पहले Elon Musk ने स्पेस में Tesla roadster car launch की थी। ये कार थी तो टेस्ला की, मगर इस पर सवार था एक SpaceX एस्ट्रोनॉट। ऑब्वियसली वो भी एक डमी ही था। खैर, ये साल दो हज़ार अठारह में लॉन्च की गई थी और आज है साल दो हज़ार तेईस, यानी पूरे पांच साल बीत चुके हैं इस कार को अपने सफर पर निकले हुए। तो फिर अब यहां पर सवाल ये है कि आखिर ये कार पहुंची कहां तक? वेल, आज की डेट में ये गाड़ी सूरज को ऑर्बिट कर रही है। जी हां, जिस तरह सूरज के इर्द गिर्द धरती और अन्य ग्रह घूमते हैं, ठीक उसी तरह ये कार भी अब सूरज के चारों ओर चक्कर काट रही है। इस कार को सूरज के अराउंड एक ऑर्बिट पूरा करने में पाँच सौ सत्तावन दिन का वक्त लगता है। आज ये कार इतना डिस्टेंस ट्रेवल कर चुकी है कि वो अर्थ पर मौजूद सारी सड़कों के कंबाइंड डिस्टेंस से भी साठ गुना ज्यादा है। ओरिजिनली Elon Musk ने इस कार को स्पेस में लॉन्च करते हुए मार्स पर क्रैश कराने का प्लान बनाया था, जिसे सुनकर दुनिया भर के रिसर्चर्स और साइंटिस्ट परेशानी में आ गए थे। उन्हें ऐसा होने पर मार्शियन सॉइल में बैक्टीरियल कॉन्टामिनेशन होने का डर था, मगर खुशकिस्मती से तब ये कार मार्स से टकराने से बच गई। मगर बदकिस्मती से आज बाईस प्रतिशत संभावना है कि ये कार वापस अर्थ से आ टकराएगी। साल दो हज़ार सैंतालीस में ये कार पृथ्वी के बेहद नजदीक से होकर गुजरेगी। हालांकि अगले डेढ़ करोड़ सालों तक ये कभी भी पृथ्वी से टकरा सकती है, जो कि धरती के लिए एक विध्वंस साबित होगा। आइए जानते हैं आज इस कार की इनसाइड स्टोरी। छह फरवरी सन दो हज़ार अठारह, वो तारीख जब Elon Musk की एरोस्पेस कंपनी SpaceX ने एक रेड टेस्ला रोडस्टर कार को स्पेस में लॉन्च किया। इस कार को SpaceX के आइकॉनिक फाल्कन हैवी रॉकेट की एक टेस्ट फ्लाइट के दौरान लॉन्च किया गया था, जो कि आगे सक्सेसफुली स्पेस में पहुंची भी, और इसमें एक डमी पेलोड टेस्ला रोडस्टर को स्पेस में डिप्लॉय भी किया। इस चंद घंटे लंबे मिशन ने अगले कई सालों तक चलने वाले एक एंडलेस मिशन को शुरू किया। इस सक्सेसफुल लॉन्च के बाद ये कार अर्थ के ऑर्बिट में धीरे धीरे पीछे की ओर बढ़ने लगी, क्योंकि इसका टारगेट अर्थ नहीं बल्कि मार्स था। जी हाँ, वाकई इसे मार्स की सतह से टकराने के उद्देश्य के साथ स्पेस में भेजा गया था। दरअसल ये Elon Musk की अपनी खुद की कार थी, जिसे उन्होंने आठ सालों तक लगातार इस्तेमाल किया और फिर अपनी पुरानी पड़ चुकी कार का अंत करने के लिए ये कमाल का आइडिया निकाला। खैर, एलोन के इस आइडिया ने एक पल के लिए वैज्ञानिकों की सांसें थमाकर रख दी थीं। वास्तव में अपने लॉन्च के बाद और योजना के अनुसार ये कार धरती से दूर मंगल की ओर बढ़ने लगी थी और अपने मार्शियन कोलिजन के लिए ऑन the way थी। ऐसे में दुनिया भर की साइंटिफिक कम्युनिटी में ये हड़कंप मच गया कि आखिर एलोन अपने इरादे में कामयाब हो जाते हैं तो ये कार मंगल से जा टकराएगी।
तो ऐसे में एक बड़ी समस्या पेश आ सकती है और वो समस्या है मार्स पर वायरस कॉन्टेमिनेशन की। जी हां, स्पेस के हॉस्टाइल और जमा देने वाले एनवायरनमेंट में ट्रैवल करने के बाद भी अगर कोई बैक्टीरिया या माइक्रो ऑर्गेनिज्म जिंदा बच गया जो लॉन्च के दौरान इस कार के साथ स्पेस में चला गया हो, तो ऐसे में मंगल पर एक बड़ी तबाही आ सकती है। इस तरह का बैक्टीरियल कॉन्टेमिनेशन मंगल पर एक नई लाइफ फॉर्म को जन्म दे सकता है जो पूरी तरह से हम इंसानों के लिए अनजान और घातक साबित हो सकती है। इसके अलावा ये बैक्टीरियाज मंगल के इकोलॉजिकल साइकिल को डिस्टर्ब कर सकते हैं। भले ही आज हम मंगल के बारे में बहुत कुछ जानते हों, मगर आज भी इसे लेकर हमारी जानकारी इतनी विस्तृत नहीं है कि हम इसके कण कण से वाकिफ हों। ऐसे में ये बता पाना काफी मुश्किल है कि भला यहाँ जीवन मौजूद है भी या नहीं। अगर यहाँ पर जीवन उपस्थित हुआ तो ये इनफिल्टर्ड बैक्टीरियाज उनके लिए जानलेवा साबित हो सकते हैं और एक बिल्कुल अनजान सी ही विपत्ति को बुलावा दे सकते हैं। ऐसे में it's better to be safe, मगर इंसान मानने वालों में से कहाँ है, वो तो वही करता है जो उसका दिल चाहता है। मस्क साहब ने भी अपनी मन मर्जी के मुताबिक इस कार को मंगल से टकराने का अपना फरमान जारी रखा। वो तो गनीमत रही कि ये कार मंगल से कुछ दूरी से होकर गुजर गई, टकराई नहीं। कुछ टेक्निकल फेलियर्स और कैलकुलेशन एरर्स के चलते टीम SpaceX अपने इस मिशन को अंजाम देने में नाकाम रही और कुछ यूं मार्स पहले इंटरनेशनल कोलिजन से बाल बाल बच गया। मगर इसके बाद क्या, आखिर टेस्ला की उस कार का क्या हुआ? वेल, इस अनसक्सेसफुल ट्राई के बाद फॉरेन SpaceX के मिशन कंट्रोल ने अपना एक नया प्लान तैयार किया, जिसके अंतर्गत इस कार को अब पुनः मंगल से टकराने की कोशिश करने के बजाय इस बार इसका टारगेट सन सेट कर दिया गया है। अरे घबराइए नहीं, इसकी योजना एक कार को सूरज से टकराने की नहीं बल्कि सूरज के इर्द गिर्द बाकी ग्रहों की तरह परिक्रमा करने की थी। इस कड़ी में इस कार ने मार्शियन फ्लाईबाय के बाद एक फ्लिप ऑर्बिट परफॉर्म किया। ये कुछ यू टर्न जैसा था जिसमें ये कार मंगल की एक परिक्रमा पूरी कर सूरज के इर्द गिर्द घूमने के लिए निकल गई। इस कड़ी में इसे एक ऐसी ट्रेजेक्टरी प्रदान की गई जो कि नेचर में मॉडरेटली इलिप्टिकल थी। ये ऑर्बिट प्लेनेट वीनस और मार्स के बीच मौजूद है। ये ऑर्बिट एक पॉइंट पर मार्स और दूसरे पर वीनस को इंटरसेक्ट करता है। हालांकि इसके दोनों ही ग्रहों से कोलिजन की संभावना काफी कम है, मगर जब बात अर्थ की आती है तो ये संभावनाएं काफी ज्यादा बढ़ जाती हैं। वैज्ञानिकों का अनुमान है कि अगले डेढ़ करोड़ सालों में ये किसी एक फ्लाईबाय के दौरान पृथ्वी के इतना करीब आ जाएगी कि ये अर्थ से टकरा ही जाएगी। हालांकि इस टकराव से कितना नुकसान होगा ये कुछ बातों पर डिपेंड करता है। मसलन उस टकराव के वक्त इस कार की गति क्या होगी, जिस स्थान पर यह कार टकराएगी क्या वहां पर रिहाइश मौजूद होगी। लिहाजा हमें इससे कुछ खास घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये टकराव होता भी है तो कोई खास इम्पैक्ट जनरेट नहीं होगा। बेशक इसका बहुत सा हिस्सा पृथ्वी की सतह तक पहुंचने से पहले ही जल कर खाक हो चुका होगा। धरती के बेहद सघन वायुमंडल में दाखिल होते ही इस पर जोरदार काउंटर प्रेशर लगेगा। एटमॉस्फेयर से इतना इंटेंस फ्रिक्शन लगने के चलते चंद मिनटों में ही ये कार आग की लपटों में घिर जाएगी, जिसके चलते ये धू धू कर जलने लगेगी।
नतीजन इस कार के जले हुए डेब्रिज पृथ्वी पर आकर गिरेंगे। वैसे यहाँ भी अधिकतर संभावना यही है कि ये टुकड़े कहीं और नहीं बल्कि समंदर में ही गिरेंगे, जिस कारण इससे किसी के भी हताहत होने की संभावना काफी कम हो जाएगी। फिलहाल के लिए इसकी क्रैश साइट पर कुछ भी कह पाना मुश्किल है, मगर जिस बात को हम पूरे दावे के साथ कह सकते हैं वो यह है कि हम इंसान खुद अपने ही हाथों से मुसीबतों को न्योता दे रहे हैं। जहां टेस्ला का ये प्रोजेक्ट कुछ लोगों के लिए रोमांच और मस्ती भरा एक अनुभव है, वहीं दूसरी ओर अंतरिक्ष विज्ञान और एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल लाइफ के प्रति आशावादी नजरिया रखने वाले लोगों के लिए ये सांसें थमा देने वाला पल हो सकता है। इस तरह की इंसानी कोशिशें कुदरत के निजाम में न केवल बाधा उत्पन्न करती हैं, बल्कि अंतरिक्ष जो कि अपने आने वाले कल की संभावनाओं का एक दरवाजा है, वहां पर भी प्रदूषण फैलाती हैं। जी हाँ, अंतरिक्ष में प्रदूषण यानी कि स्पेस पॉल्यूशन आज एक बेहद अहम चुनौती बन चुका है। अंधाधुंध सैटेलाइट्स और रॉकेट्स की लॉन्चिंग ने स्पेस में मलबे और कचरे को काफी ज्यादा बढ़ा दिया है, जो आने वाले कल के लिए हमारे लिए कयामत भी ला सकता है। इस तस्वीर में बाईं यानी कि लेफ्ट साइड में दिख रही तस्वीर उन्नीस सौ पचास के दशक की है, जब इंसान ने अंतरिक्ष में अपनी पहली दस्तक दी थी। वहीं जो तस्वीर आप राइट में देख रहे हैं वो आज के डेट की है। आज बेकार पड़ी सैटेलाइट्स और रॉकेट्स के यूज्ड कंपोनेंट्स ने स्पेस में काफी गंद मचा दिया है। ऐसे में सोचिए, हर पल जब ये टुकड़े गोली की रफ्तार से अर्थ को सर्कल कर रहे होते हैं तो ये हमारे लिए कितने बड़े खतरे को आमंत्रित कर रहे होते हैं। वेल, ये वो सवाल है जो आज इस दुनिया की सभी स्पेस एजेंसीज और साइंटिफिक कम्युनिटी के सामने खड़ा है। कहीं हमारा भी वो हाल ना हो जाए जो हमने मशहूर साईफाई फिल्म ग्रेविटी में देखा था। अंतरिक्ष में लौह खंड का एक छोटा सा टुकड़ा भी किसी गोली के समान है। अगर आप इसके रास्ते में आए तो समझिए काम से गए। खैर, अगले एपिसोड में आप क्या देखना चाहेंगे? समंदर की गहराइयों में बसी ये स्पेसक्राफ्ट की कब्रगाहें या फिर अंतरिक्ष में आवारा घूमते इन खतरों से एक मुलाकात? नीचे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। बाकी अगर आपको आज की ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन जरूर कर लें। एस्ट्रोनॉमी और स्पेस साइंस से जुड़ी हर अपडेट को सबसे पहले पाने के लिए स्टे ट्यून्ड विद रहस्य टीवी स्पेस। आज के लिए बस इतना ही। जल्द मुलाकात होगी अंतरिक्ष के किसी और कोने में। तब तक के लिए धन्यवाद।